गवाह बोला तबू के उकसाने पर सल्मान खान ने दवाया था गन का ट्रिगर सल्मान खान को अभी कालाहिरन मामले में जमानत नहीं मिली है जमानत मिलेगी या नहीं इसका फैसला शुकरवार को होगा इसी बीच कालाहिरन शिकार मामले में एक जानकारी सामने आ रही है रिपोर्ट्स की माने तो गवाह ने एक चानल को बताया कि सल्मान को कालाहिरन का शिकार करने के लिए तब्बु ने उकसाया था तब्बु के कहने पर ही सल्मान ने गन काच गर दबाया था बात जूदकुर में 1998 की है यहां फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग चल रही थी एक से दो अक्टूबर 1998 की रात को फिल्म के स्टार सल्मान खान सहित तबू, सुनाली बेंदरे, सैप हली खान, नीलम शिकार पर निकले जानकारी के अनुसार गवाह द्वारा एक चानल को बताया कि तबू ने सल्मान को काला हिरन के शिकार करने के कहा था गवाह ने बताया कि तबू ने सल्मान को गन काचगर दबाने के लिए कहा था और सल्मान ने दो हिरन का शिकार किया था जबकि सल्मान ने पहले दिये इंटर्व्यू में कहा था कि उन्होंने हिरन का शिकार नहीं किया और उन्होंने हिरन का शिकार करने वाले का नाम बताने से भी मना कर दिया था फिलहाल सल्मान जूदपूर की जेल में है उनके वकील ने मेल के लिए आरजी दे रखी है, ये भी पढ़ है.